देखिए एक PUZZLE है, ब्लड रिलेशन पे बेस्ड है। अक्सर पजल्स में बहुत प्रॉब्लम्स आती हैं आपको, तो इसको करने का सही तरीका क्या है? इसका करने का बिल्कुल सिंपल तरीका है कि पहले अच्छे से क्वेश्चन को, मतलब जो दिया हुआ स्टेटमेंट है उनको रीड करिए, एक प्रॉपर डायग्राम बनाइए, ब्लड रिलेशन का है तो फैमिली ट्री बनाइए एंड डिपेंड ऑन क्वेश्चन, और उसके बाद क्वेश्चन को करना चालू करें। जैसे अगर इस क्वेश्चन को मैं ध्यान से देखूं तो आपको समझ में आएगा, ये क्वेश्चन अलग कर दीजिए और आप पहले समझिए क्या दिया हुआ है। ठीक है, रिलेशन पे बेस्ड क्वेश्चन है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो दिया है J is a sister of T. J जो है वो टी की सिस्टर है, सिस्टर है, छोटा सा चाहो तो लिख लो सिस्टर, और ये रिलेशन टी क्या है ये नहीं पता, पर जे जो है फीमेल है। J sister of T, T is married to D. T ने किससे मैरिड की, मैरिज की है? डी से, ये हस्बैंड वाइफ हो गए। T is married to D, ठीक है। D is a father of R, D जो है वो आर का फादर है। अब देखो डी अगर फादर है, ये फादर है तो ये मेल हो गया, ये फीमेल हो गई, right. D is a father of R, M is the son of H, M is a son of H. अभी एम जो है वो एच का सन है। अभी हम बात करते हैं कि कहां पर जुड़ेगा। T is the mother in law of H, T is the mother in law of H, ठीक है। तो T is the mother in law of H, okay. तो यहां पर ऐसा हो सकता है, अभी और भी आगे बढ़ते हैं। D has the only son and no daughter, ठीक है। D is only son and no daughter. J is married to B, J ने किससे मैरिज की है? बी से मैरिज की है, बी मेल हो गया। L is the daughter of B, L इनकी डॉटर हो गई, L is the daughter of B यानी बी और जे की। अब देखिए यहां पर L is the daughter of B. अब यहां पर अगर ध्यान दें तो T is a marriage, T is the mother in law of H. T जो है वो एच की मदर इन लॉ है, यानी यहां पर ले सकते हैं हम एच, ये मदर इन लॉ हो गई, और इनका ही सन हो गया, ये हस्बैंड वाइफ होंगे, और इनका सन हो गया एम, राइट। क्वेश्चन को ध्यान से देखिए। अब ये पूरा एक आपका डायग्राम बन गया। आपसे अगर आपने एक बार सही डायग्राम बना लिया सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। J is a sister of T हो गया, जे और टी दोनों ही सिस्टर हैं। T is married to D, इसने D is the father of R, D R का फादर है। एम इज द, अब M is the son of H. अब इसका मतलब ये हस्बैंड वाइफ होगा। M is the son of H, ठीक है, एम जो है वो सन ऑफ एच है, ये सन है। D has only the son and no daughter, D जो है वो ओनली सन है, नो डॉटर, उसकी कोई जरूरत नहीं। J is married to B, J ने बी से मैरिज की है। L is the daughter of B. अब हम क्वेश्चन करते हैं, how is L, how is L related to T. अगर हम एल की बात करें कि एल टी से कैसे रिलेटेड है, तो आपकी मदर की जो सिस्टर है, हम हिंदी में उन्हें बोलते हैं मासी यानी आंट, राइट। और ये इनकी भतीजी है, तो भतीजी हुई तो क्या हो गई, नीज।
How is M related to D? अब एम अगर देखें तो अपने पेरेंट्स के ऊपर वाले पेरेंट्स की जनरेशन है, यानी एक तरह से ये ग्रैंडसन हो गया, this is grandson. How is J, how is J related to R? J का आर से क्या रिलेशन है? वही रिलेशन है जे का भी आर से, जो कि यहां पर था, क्योंकि ये इनकी मासी का बेटा हो गया। तो क्या बोलोगे? J related to R, yes is is J related to R, क्या बोलोगे? आंट। तो ये इसके करेक्ट आंसर थे। तो अगर एक बार आपका सही डायग्राम बन जाए, कई बार किसी के जेंडर नहीं पता होने पे भी आंसर दे सकते हैं, डिपेंड ऑन क्वेश्चन पर। अगर आपका राइट डायग्राम बनेगा तो क्वेश्चन भी राइट होगा।